एक और शिवनाथ नदी स्थित पुराने पुल में बुधवार की रात मिली संदिग्ध कार, जिसके मालिक की पहचान कर कार राजनांदगांव निवासी पलाश अग्रवाल की बताई जा रही है। फिलहाल उसके लापता होने को लेकर पुलगांव थाना पुलिस इस मामले की जांच में जुटी हुई है।
दुर्ग के शिवनाथ नदी के पुराने पुल में बुधवार की रात को मिले संदिग्ध कार खड़ी पाए जाने की सूचना मिलने के बाद हरकत में आई पुलिस ने अपनी पतासाजी शुरू की। वहीं मौके पर पहुँचे परिचित द्वारा कार की पहचान की गई है। मिली जानकारी के अनुसार कार चालक युवक का अभी तक कुछ पता नहीं चला है। वहीं लापता कार चालक राजनांदगांव का रहने वाला पलाश अग्रवाल है। गौरतलब है गुरुवार सुबह अज्ञात कार की सूचना पर ढूंढते हुए शिवनाथ नदी के पुल पर पहुँचे। बेटे की कार को देखते ही दोनों फूट फूट कर रोने लगे। माता पिता ने बताया कि बेटे की बुधवार को ही शादी का रिश्ता टूटा है, जिसके चलते वो डिप्रेशन में चला गया। देर रात तक फोन पर उसने बात की और परिजनों ने उसे बहुत समझाया, लेकिन रात लगभग एक बजे के बाद से उसका फोन लगातार बंद आ रहा है। इस पूरे मामले में पुलगांव थाना पुलिस अनहोनी की आशंका के चलते शिवनाथ नदी में उसकी तलाश कर रही है। गौरतलब है कि लापता कार चालक पलाश अग्रवाल के दोनों मोबाइल कार में ही मिले हैं और कार में रस्सी भी पाई गई है, जिससे अनहोनी की आशंका को और बल मिल रहा है। पुलगांव पुलिस लगातार तलाश में जुटी हुई है, लेकिन अब तक कोई सुराग हाथ नहीं लगा है। फिलहाल एसडीआरएफ की टीम के जवान अनहोनी की आशंका के चलते नदी में लापता पलाश अग्रवाल की तलाश कर रहे हैं। ग्रैंड ACN न्यूज़ के लिए दुर्ग से Nassem Faruki की रिपोर्ट।